हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। ये नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, देखिए energy and power से रिलेटेड। फाइंड energy, ये signal दे रखा है, इसकी क्या करनी है, energy फाइंड करनी है। energy का फॉर्मूला क्या होता है, टी वन से T two mod of X T square D T. तो ये होता है energy निकालना है फॉर्मूला। अब यहाँ पे देखिए signal को ऑब्जर्व करना शुरू कर दीजिए। यहाँ से जब यहाँ पे देखेंगे ये क्या है, एक लाइन, ठीक है। यहाँ के बाद माइनस फोर से लेकर फोर तक ये वैल्यू कांस्टेंट रही है। देखिए माइनस फोर से लेकर फोर तक वैल्यू बन रही है। उसके बाद अगेन एक लाइन आई है। तो हमारा जो signal है इसमें दो लाइन है, एक डीसी है, मतलब एक कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है। तो तीन पार्ट में हमारा signal डिवाइड है। पहले हमने ये पता लगाया। अगर ये लाइन है, लाइन की हम इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं। तो लाइन की इक्वेशन क्या होगी, दो पॉइंट चाहिए हमें इक्वेशन की लाइन फाइंड करने के लिए। पहला ये क्या, इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, माइनस फाइव कॉमा जीरो। इस वाले पॉइंट के कितने हो जाएंगे, ये माइनस फोर है, ये वन है। मैं इसके इस वाले लाइन के फाइंड कर रहा हूँ, जब आप इसके फाइंड करना। देखो कैसे करते हैं, दो पॉइंट हमारे पास आ गए, minus five comma zero, minus four comma one. इसको मैं कहता हूँ एक्स वन वाई वन, इसको कहता हूँ एक्स टू वाई टू। तो मैं देखे टी को बोल रहा हूँ एक्स और वाई को बोल रहा हूँ एक्स टी, ठीक है। अभी यहाँ पे जब मैं इसको इस signal को लिखूंगा तो मैं रिप्लेस कर दूंगा एक्स को टी से और वाई को एक्स टी से। तो एन फॉर्मूला क्या होता है इक्वेशन का, y minus y one y two minus y one upon x two minus x one x minus x one. तो y की y माइनस वाई वन की जगह कितना, zero, y two one, y one zero, x two minus four, x one minus five यानी प्लस फाइव हो जाएगा ये, x माइनस एक्स वन यानी प्लस फाइव, ठीक है। तो y इक्वल्स टू कितना बचा यहाँ पे, ये बचा वन, यहाँ पे वन, तो ये कितना आ गया x प्लस फाइव। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, x t equals to t plus five, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे देखो मैं signal को लिखना शुरू करता हूँ, कैसे लिखते हैं, कितना आया, y को मैं क्या लिखूंगा एक्स टी, यानी x t equals to t plus five, कौन से ड्यूरेशन में, यहाँ पे ड्यूरेशन भी बताना पड़ेगा। यहाँ पे टी की जो वैल्यू कहाँ से कहाँ तक, माइनस फाइव से लेके माइनस फोर तक है, ठीक है। टी इसकी निकालने की जरूरत नहीं, टी की अगर मैं टी को माइनस फोर से लेके फोर तक ले आता हूँ तब इसकी वैल्यू कितनी है, वन। देखो यहाँ पे नेक्स्ट, अगर टी को फोर से लेकर फाइव के बीच में ले आऊंगा मैं, टी को फोर से लेकर फाइव के बीच में जाएगी, जब क्या होगी वैल्यू, इसी तरह से देखिए, इसी तरह से फाइंड करना, मैंने फाइंड करके दिखा दिया, आ, आप फाइंड करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, माइनस टी प्लस फाइव, ठीक है। बस केवल केवल स्लोप का चेंज रहेगा और कुछ नहीं।
अब ये आ गया हमारा signal, तो हमें इस, इस signal की वैल्यू बतानी है, energy निकालनी है। तो हमारा signal है दो, तीन पार्ट में डिवाइड है। पहला माइनस फाइव से लेके कहाँ तक, ये माइनस फोर है, माइनस फोर तक मोड ऑफ एक्स टी का square d t plus next minus four से लेके फोर तक मोड ऑफ एक्स टी का square d t, next four से लेके five mod of x t का स्क्वायर डी टी। ठीक है, तो बस इसमें एक्स टी की जो वैल्यू है इन पीरियड्स में वो लगा दो, minus four minus five, minus five minus four कितनी है, टी प्लस फाइव का whole square d t, minus four से फोर, ये यहाँ पे मोड है, ठीक है, ध्यान देना ढंग से, ये मोड होता है वन का मोड का स्क्वायर डी टी, फोर कितना माइनस टी प्लस फाइव के मोड का स्क्वायर डी टी। बस इसका इंटीग्रेशन फाइंड कर दो, वो energy हो जाएगी। इसका फॉर्मूला खोलो अंदर, कितना हो जाएगा ये t square plus twenty five plus ten t d t plus one का स्क्वायर वन और वन का करेंगे कितना आ जाएगा टी, ठीक है, माइनस फोर से फोर, इसका फॉर्मूला खोलो t square plus twenty five minus ten t d t, ठीक है, बस इसको, इसका इंटीग्रेशन करो। अब यहाँ पे टी स्क्वायर का हो जाएगा टी की power three upon three, twenty five का हो जाएगा twenty five t, ten t का कितना हो जाएगा टी स्क्वायर बाई टू यानी five t square minus five minus four, ये कितना आ जाएगा फोर माइनस माइनस फोर, ये कितना आ जाएगा टी का cube upon twenty five t minus five t square, limit four से लेके फाइव, बस इसमें लिमिट लगाओ, कितना हो जाएगा माइनस फोर का क्यूब यानी minus sixty four by three minus four, ये हो जाएगा हंड्रेड, ये कितना हो जाएगा सोलह पंजे अस्सी, ठीक है, माइनस माइनस यहाँ पे लगाया वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, माइनस का आएगा तो ये किसके साथ हो जाएगा, इसके साथ हो जाएगा प्लस, इसके साथ लगाओ minus one twenty five again ये प्लस हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ये क्या रहेगा माइनस ही रहेगा, कितना हो जाएगा फाइव की पावर थ्री यानी पचपन पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, ठीक है, ये हो गया एट। ऐसे यहाँ पे लगाओ ये हो जाएगा one twenty five upon three और कितना one twenty five minus one twenty five ये लगाए फोर के लिए लगाओ, फोर प्लस माइनस हो जाएगा ये सिक्सटी फोर अपॉन थ्री, यहाँ पे लगाया पच्चीस सौ का सौ, अगेन माइनस, यहाँ पर हो जाएगा चार चार सोलह पंचासी, माइनस का था ये किसका हो जाएगा प्लस का। <clears throat> अब जो जिससे कैंसिल हो रहा उसको कैंसिल कर दो, कोई कैंसिल हो रहा देखो कहीं पे, हम्म, ये एक तो ये दोनों कैंसिल हुए, ये दोनों कैंसिल हुए, और क्या कैंसिल है, एट्टी नहीं है, ये भी नहीं है, हंड्रेड वाला भी नहीं है, नहीं है तो इसको लिखो ई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा इन दोनों का ऐड किया, ये हो गया वन ट्वेंटी एट, ठीक है, ये हो गया one twenty eight minus one twenty eight by three, और इन दोनों को ऐड किया था two fifty by three minus hundred, ये minus hundred minus plus eighty, eighty कितना हो गया minus twenty, minus twenty, minus twenty और एट को अभी छोड़ दे रहे हैं, माइनस ट्वेंटी, माइनस ट्वेंटी और माइनस हंड्रेड माइनस कितना हो जाएगा minus one twenty, minus one twenty plus eighty minus forty, minus forty plus eight, minus forty plus eight कितना हो जाएगा, तो मैं एक बार और लिख देता हूँ, चलो ई इक्वल्स टू कितना आ गया two fifty minus one twenty eight कितना बचेगा, ये बचेगा टू, ये बचा फोर यानी टू अगेन बाय थ्री, ये कितना बचा थर्टी टू, ठीक है। एलसीएम ले लो one twenty two minus ninety six upon three, तो ई इक्वल्स टू कितना आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स अपॉन थ्री, तो ई इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, अगर और ज़्यादा सोल्व करना है तो एट बचा दो तीन छः अठारह इतने जूल, ठीक है। तो जो हमारा सिग्नल था उसकी energy कितनी आ जाएगी एट पॉइंट सिक्स सिक्स जूल, ठीक है। देख ले कोई अगर स्टेप छूट गया हो तो <clears throat> मैंने बता दिया, हर एक स्टेप कवर कर दिया। <clears throat> इस वीडियो में इतना ही। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक। अभी और कुछ क्वेश्चन करेंगे इसके।